प्यारे साथियों, आप लोगों की तरफ से कुछ क्वेरीज लगातार आ रही हैं जिनको लेकर आपके मन में कन्फ्यूज़न है, क्योंकि कुछ यूट्यूबर्स के द्वारा रॉन्ग इन्फॉर्मेशन शेयर की जा रही है। तो आज मैं आपके साथ में जो भी आपकी कन्फ्यूज़न है उसको 100% ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन के साथ डिस्क्लोज करने वाला हूं। आज के इस सेशन में हम लोग इन तमाम बातों को डिस्कस करने वाले हैं। Let's start. सबसे पहली क्वेरी है, क्या O level practical exam में कॉपी लिखनी होती है? तो आंसर आएगा, आपको किसी भी प्रकार का कोई भी कॉपी नहीं लिखनी है और ना ही किसी प्रकार की कोई स्टेप लिखनी है। अगर कोई टीचर आपसे बोलता है कि भैया वहाँ पर आपको कॉपी लिखनी है या फिर स्टेप्स लिखनी होंगी, तो इसका मतलब ये है कि वो आपको फेक इन्फॉर्मेशन दे रहा है। तो O level practical exam में किसी भी प्रकार की कॉपी लिखनी नहीं होती है। हाँ, इसमें आप लोगों का वायवा जरूर होता है। नेक्स्ट, प्रैक्टिकल की डेट को कैसे चेंज करवा सकते हैं? अगर आप लोगों का O Level Practical जिस दिन है उसी डेट को कोई अदर एग्जाम है तो इसके लिए आप लोग NIELIT को मेल कर सकते हो। चांस रहते हैं कि जो आपकी डेट है प्रैक्टिकल एग्जाम की वो चेंज हो जाएगी। चेंज कैसे करना है? सिंपली वेबसाइट को ओपन करिए, सॉरी क्रोम को ओपन करिए या फिर अपने जीमेल एप्लीकेशन को ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पर मिलेगा ऑप्शन कंपोज का, कंपोज पे क्लिक करिए। देन ध्यान दीजिएगा, अगर आप लोगों को प्रैक्टिकल एग्जाम की डेट चेंज करवानी है तो आपको ईमेल करना होगा P R exam at the rate NIELIT dot G O V dot in इस ईमेल आईडी पे, ठीक है। तो यहाँ पे टाइप कर दीजिएगा ये ईमेल आईडी, इसको नोट कर लीजिए। देन यहाँ पर टाइप कर दीजिएगा शुद्ध हिंदी में, जो भी आप, जिसमें आप कंफर्ट हो, हिंदी या इंग्लिश में, कि भाई मुझे अपने प्रैक्टिकल एग्जाम डेट को चेंज करवाना है। यहाँ पे आप टाइप कर दीजिएगा कि सर मेरा नाम ये है, रजिस्ट्रेशन नंबर ये है, मेरा O Level Practical Exam जिस भी पेपर का है इस डेट को है और इसी डेट, उसी डेट को मेरा ये वाला भी एग्ज़ाम है जिसका एडमिट कार्ड हमने संलग्न कर दिया है। कृपया आप मुझे अदर डेट दीजिए, या आप लोग यहाँ पर डेट को स्पेसिफाई कर सकते हो। तो अगर आप लोगों की डेट चेंज होती है तो NIELIT की तरफ से आपको रिप्लाई आएगा और जो रिप्लाई है इसका कुछ फिक्स टाइम नहीं है, ये सेम डे भी आ सकता है, 2 से 3 दिन का टाइम भी लग सकता है। तो इस प्रकार से आप लोगों को अपना प्रैक्टिकल एग्जाम डेट चेंज करने के लिए मेल कर देना है। अगला इंपॉर्टेंट है वो है प्रैक्टिकल को सेव कैसे करते हैं। मान लीजिए आपने क्वेश्चन को सॉल्व तो कर दिया बट उसको सेव नहीं किया, तो इस केस में क्या होगा, जो आपका कोड है वो सर्वर पर स्टोर नहीं हो पाएगा, तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो आइए जानते हैं सेव कैसे करना है। सबसे पहले अगर आप लोगों का, अगर आप लोग यहाँ पर देखें तो अगर आपका पाइथन का एग्जाम होगा तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको कोडिंग करनी रहेगी। यहाँ पर एक बटन रहेगा कंपाइल का। कंपाइल पे क्लिक करोगे तो क्या होगा, जो ये कोड है ना ये कंपाइल हो जाएगा और इसका आउटपुट आपको दिखाई देगा। बट अगर आपको लगता है कि आपने कोडिंग कर लिया है, क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है, तो इस केस में क्या होगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा सबमिट कोड पे। सबमिट कोड पर क्लिक करते ही क्या होगा, जो आपने कोड लिखा है वो सेव हो जाएगा, सर्वर पर फॉरवर्ड हो जाएगा, सर्वर पर सेव हो जाएगा। तो अगर आपने यहाँ पर कोडिंग किया, कोडिंग करने के बाद कंपाइल पर क्लिक किया तो भी जो कोड है ये कंपाइल हो जाएगा और आपको आउटपुट दिखाई देगा। देन आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो पाइथन का कोड सेव करने के लिए आपको सबमिट कोड पर क्लिक करना है। अगर आपने सबमिट कोड पर क्लिक नहीं किया और अगले क्वेश्चन पे स्विच कर गए तो इस केस में क्या होगा, जो ये आपका कोड है ये यहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो अगले क्वेश्चन पे जंप करने से पहले कोड को सबमिट कर दीजिएगा, ये गलती आपको नहीं करनी है। और आपको बताता हूँ, जो ये क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है ना, ये क्वेश्चन आप लोगों का प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछा भी गया है, तो इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला आता है m4r5 के लिए। सेम m4r5 में भी है, जो भी आप यहाँ पर कोडिंग करोगे, कोड को आप कंपाइल कर सकते हो। कंपाइल करने के बाद आपको लगता है कि कोड कंप्लीट हो चुका है तो आप सबमिट कोड कर दीजिए। आप जितनी बार चाहो उतनी बार सबमिट कोड कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ पर कोडिंग की थी, उसको आपने सबमिट कर दिया, बट यहाँ पर कुछ एरर रह गई थी तो उसको आप दूर कर दीजिए, फिर से आप सबमिट कर दीजिएगा तो जो कोड है वो सबमिट हो जाएगा। इसी प्रकार से ये आप लोगों का m2r5 है। m2r5 में आपको यहाँ पर कोडिंग करनी है और यहाँ पर पहले से आपको H T M L, W three का C D N, Angular J S का सी डी एन, ये आपको पहले से मिलेगा, ठीक है। तो जो आप यहाँ पर कोडिंग करोगे, कोडिंग करने के बाद सबमिट कोड पे क्लिक करिएगा। सबमिट कोड पे क्लिक करने से क्या होगा, जो ये आपका कोड है ना, इसका आउटपुट आपको यहाँ पर दिखाई देगा और साथ ही साथ जो ये कोड है ये सेव भी हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, कंफ्यूज नहीं होना है। इसमें क्या करना है, कोडिंग करनी है। कोडिंग करने के बाद सबमिट कोड पे क्लिक करिएगा तो जो इसका आउटपुट है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा और जो कोड है वो सेव हो जाएगा। इसी प्रकार से जो M1 के लिए है, मान लीजिए आपने क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे राइटर का या फिर कैल्क का या फिर पावर पॉइंट यानी कि इम्प्रेस का, तो आपको तीनों ही सॉफ्टवेयर में, चाहे वो राइटर हो, कैल्क हो या फिर इम्प्रेस हो, टॉप लेफ्ट में दिखाई देगा सेव का आइकॉन, इस पे आपको क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने से क्या होगा, जो भी आपने सोल्यूशन किया है वो सेव हो जाएगा। तो मैंने आपको M1, M2, M3, M4 इन सभी का जो कोड है, प्रोग्राम है, सेव कैसे करना है बता दिया है।
अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये है जो कि लगातार आपसे पूछा जा रहा है आप लोगों की तरफ से कि practical 30 मिनट, 50 मिनट और 90 मिनट का होगा। तो आंसर है जी नहीं, जो practical है वो सिर्फ और सिर्फ 50 मिनट का होगा, चाहे वो आपका एम वन का हो, एम टू का हो, एम थ्री का हो या फिर एम फोर का हो, या फिर एक ही दिन में एम वन एम टू का हो, या फिर तीनों पेपर का हो, या फिर चारों पेपर का ही क्यों ना हो, प्रत्येक पेपर के लिए आपको 50 मिनट का टाइम दिया जाएगा। आइए मैं आपको दिखाता हूं इस बात को प्रूफ करके, ताकि आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन ना रह जाए। ठीक, एक मिनट रुकिएगा जरा, मुझे स्लाइड को चेंज करना पड़ेगा। कहाँ गई स्लाइड? ये देखिए, यहाँ पर आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, क्या दिखाई दे रहा है कि जो एम वन है इसके लिए भी कितना है, 50 मिनट का टाइम है, एम टू के लिए भी 50 मिनट का टाइम है और एम थ्री के लिए भी और एम फोर के लिए। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, टाइम मिलने वाला है 50 मिनट का ही। लाइए मैं आपको दिखा देता हूं एडमिट कार्ड पे, ताकि आप लोगों को कंफ्यूजन ना रहे। आपके सामने तमाम सारे एडमिट कार्ड ओपन है। अगर मैं इस बच्चे का दिखाऊं, नाम है मोनिका, तो इनका सेवन फाइव को ही M one, M two, M three, M four इन सभी का एग्ज़ाम है। सबसे पहले इनका एग्ज़ाम, इनको क्या करना होगा, जो सबसे स्टार्टिंग टाइम है वो है आठ बजकर तीस मिनट। इनको क्या करना होगा, इसी टाइम पे अपने एग्ज़ाम सेंटर पे रिपोर्ट करना होगा। रिपोर्ट करने के बाद इनको एक दे दिया जाएगा सिस्टम, जो बाकी प्रोसेस वो होगा, और नौ बजे से इनका पी आर फोर का एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा। मान लीजिए इनको सीट दी गई, इनको दिया गया कंप्यूटर नंबर 25, तो ये जो मोनिका हैं ये यहीं पर बैठी रहेंगी और इनका सबसे पहले पी आर फोर का practical एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पर इनका practical एग्ज़ाम हो जाएगा। शुरू कितने बजे से होगा, नौ बजे से, और इनका जो practical है वो नौ बजकर पचास मिनट पे कंप्लीट हो जाएगा। अब इनका जो अगला एग्ज़ाम है वो है दस बजे से, बट यहाँ पर टाइम दिया गया है नौ बजकर तीस मिनट। तो क्या सर जो practical है वो थर्टी मिनट का होगा? आंसर है जी नहीं। ये क्या करेंगी, ये इसी सीट पर बैठी रहेंगी और ठीक दस मिनट के बाद दस बजे से इनका पी आर थ्री यानी कि एम थ्री आर फाइव का एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा। ठीक इसके बाद दस पचास पे इनका पी आर थ्री यानी कि एम थ्री का एग्ज़ाम फिनिश होगा और इसके बाद दस मिनट के बाद इनका ग्यारह बजे से पी आर टू यानी कि एम टू आर फाइव का एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा और ये एग्ज़ाम इनका ग्यारह पचास पे ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद में दस मिनट का ब्रेक मिलेगा और बारह बजे से इनका पी आर वन यानी कि एम वन का जो practical है वो शुरू हो जाएगा, जो कि बारह बजकर पचास मिनट तक चलेगा। तो आपके मन में जो डाउट था वो मैंने क्लियर कर दिया है, आपको अब कंफ्यूज नहीं होना है।
अब बात ये आ रही थी सर, जो O Level की एग्ज़ाम डेट शीट है उसके अकॉर्डिंग जो एग्ज़ाम्स हैं वो सेवन से लेकर ट्वेल्व फैब तक होने वाले हैं, बट मेरा एग्ज़ाम थर्टीन फैब को या फिर फोर्टीन फरवरी को है, तो इसका मतलब क्या मेरा एडमिट कार्ड रॉन्ग है? तो आंसर है जी नहीं। होता क्या है, कभी कभी जो NIELIT है उसने सोचा होगा कि जो मेरे पास कंटेंट है, डेटाज हैं, उसके अकॉर्डिंग जो एग्ज़ाम्स हैं वो सात से बारह फरवरी के बीच में आराम से हो जाएंगे, बट बच्चे ज़्यादा हो गए होंगे तो उन्होंने डेट को एक्सटेंड कर दिया। तो जो आपके प्रैक्टिकल हैं ये सेवन से लेकर फोर्टीन फैब तक होने वाले हैं। तो अगर आपके एडमिट कार्ड पे थर्टीन या फोर्टीन फैब है तो उसी डेट में आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के एंड से, क्या पेपर सभी का सेम होगा? क्वेश्चन है क्या पेपर सभी का सेम होगा? फॉर एग्जाम्पल डेट है सात फरवरी, है ना, डेट है सात फरवरी, इस दिन मान लीजिए नौ बजे से एम वन का एग्ज़ाम हो रहा है। क्या हो रहा है? m1r5 का प्रैक्टिकल हो रहा है पी आर वन। तो क्या होगा इस टाइम पे जहां जहां पर पी आर वन का एग्ज़ाम हो रहा होगा उन सभी के जो क्वेश्चंस हैं वो सेम रहेंगे। जबकि एमसीक्यू में क्या होता है, सभी के जो क्वेश्चंस हैं वो अलग-अलग होते हैं, रैंडमली जनरेट होते हैं। बट यहाँ पर क्या होगा, सेम स्लॉट यानी कि सेम बैच के क्वेश्चन सभी के सेम रहेंगे और जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ये रिपीट भी होंगे। फॉर एग्जाम्पल आज की डेट में क्वेश्चन आ गया कि भैया मेल मर्ज को सॉल्व करिए, मेल मर्ज को इम्प्लीमेंट करिए, तो इसका मतलब ये नहीं कि जो ये क्वेश्चन है ये अगले बैच में रिपीट नहीं होगा, बिल्कुल रिपीट होगा, लेकिन ये फिक्स नहीं है कि आपके बैच में ही रिपीट होगा, बट क्वेश्चन रिपीट होते हैं। अगला टॉपिक आता है नंबर कौन देगा। बताइए जो नंबर है ये कौन देगा, NIELIT या फिर एग्जाम सेंटर? तो आंसर आएगा जो प्रैक्टिकल के एग्जाम है ये होते आप लोगों के ऑनलाइन ही हैं, है ना। कैसे होते हैं? होते ऑनलाइन ही हैं, लेकिन जो ये आपने क्वेश्चन को सॉल्व किया है ये कोई भी प्रोग्राम चेक नहीं करता है, बल्कि इसको मैनुअल बाद में चेक किया जाता है और आपको मार्क्स दिए जाते हैं। तो आप ये कह सकते हो कि जो प्रैक्टिकल के जो प्रैक्टिकल के मार्क्स का कंट्रोल है वो आपके एग्जाम सेंटर के पास है, ठीक है। तो जो भी आपके डाउट्स थे मैंने आपके पास आपके साथ क्लियर कर दिए हैं। फिर भी आपके पास कोई क्वेरी है तो आप उसे कमेंट आउट कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैं आप लोगों को लगातार O Level की जो प्रैक्टिकल क्लासेस हैं प्रोवाइड कर रहा हूं, जिसकी जो प्लेलिस्ट है मैंने क्रिएट कर दी है, इसको आप यहां से एक्सप्लोर कर सकते हो। आपके एग्जाम के लिए बेस्ट विशेष। आपके एग्जाम में जो भी क्वेश्चंस पूछे जाएं आप मेरे को व्हाट्सअप कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू।